स्वागत है आप सबका इस शानदार स्टेडियम में अम्पाइज नई गेन के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैट्सविन पिछ की और बढ़ते हुए बल्ले पास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए बढ़िया चार रन गेन बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तैथा जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेन बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं ये शौट बढ़िया है अच्छी टाइमिंग और गैप में भी मिल जाएंगे चार रन गेन बाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा आसानी से केला एक रन के लिए तेज गेन बाजी को खेलना फसंद करते हैं ये बल्ले बाज लाजवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा बढ़िया फार्म में लग रहे है बल्ले बाज कराना शरो पौका दिए ग्रान केबार गाप में खुबसूरती के साथ खेला और ये बाउंडरी दर्शकों ने बड़िया माहौल बनाया आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही हुने सुन्दर शौर गैप में सीधा चार रन के लिए बल्ले बाद अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं जबर्दस शॉर्ट कोई नहीं रोग पाएगा इस गेंड को बाउंडरी जाने से जब ये फॉल फॉर्म में होते हैं गेंड बाजों के च्छके छुड़ा देते हैं और ये छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच पिछ पे गर्मा गर्मी बल्ले बाज और गेंड बाज के बीच बहस चल रही है कप्तान को परिस्थिती संभाल नहीं होगी गेंड बाज अपने प्रिफ़र्ड एंड से गेंड बाजी करते हुए पूरी ताकत से खिला गया ये शौर और ये पूरे छे रन ये बाज बाजी बाजन चान दाड़ बाज बाज़ टके लिए नही नहीं हो बाज़ चान दार बाजन लिग हान पाए नहीं होगी प्रोवर घुए और वो अमपाय के डिसिजन से सहिमत है फील्डरों के बीज गैप ढूनने में काम्याब चार रन के लिए गैन बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा बड़ा शौर बेटरी टाइमिंग छेट